संत गाडगे बाबा, उनका वास्तविक नाम देवीदास डेबूजी था। महाराज का जन्म महाराष्ट्र के अमरावती जिले के अजन गांव सुरक्षित तालुका के शेड गांव ग्राम में एक धोबी परिवार में हुआ था। गाडगे महाराज एक घूमते फिरते सामाजिक शिक्षक थे। वह अपने पैरों में फटी हुई चप्पल और सिर पर मिट्टी का टोकरा ढककर पैदल ही यात्रा किया करते और यही उनकी पहचान थी। जब वे किसी गांव में प्रवेश करते तो गाडगे महाराज तुरंत ही गटर और रास्ते को साफ करने लगते और काम खत्म होने के बाद वे खुद गांव के लोगों को साफ साफ होने की बधाई भी देते। गांव के लोग उन्हें पैसा भी देते और बाबा जी उन पैसों का उपयोग सामाजिक विकास और समाज का शारीरिक विकास करने में लगाते। लोगों से मिले हुए पैसे से महाराज गांव में स्कूल, धर्मशाला, अस्पताल और जानवरों के निवास स्थान बनवाते। गांव की सफाई करने के बाद शाम में वे कीर्तन का आयोजन भी करते और अपने कीर्तनों के माध्यम से जन जन तक लोककार और समाज कल्याण का प्रसार करते। अपने कीर्तनों के समय वे लोगों को अंधविश्वास की भावनाओं के विरुद्ध शिक्षित करते। अपने कीर्तनों में वे संत कबीर के दोहों को भी प्रयोग करते। संत गाडगे महाराज लोगों को जानवर पर अत्याचार करने से रोकते और वह समाज में चल रहे जाति जाति भेद और रंग भेद की भावनाओं को नहीं मानते और लोगों के इसके खिलाफ वे जागरूक करते और वह समाज में शराबबंदी करवाना चाहते थे। गाडगे महाराज को कठिन परिश्रम, साधारण जीवन और परोपकारी भावनाओं का पाठ पढ़ाते थे और हमेशा जरूरतमंदों की सहायता करने को कहते। उन्होंने अपनी पत्नी और अपने बच्चों को भी इसी राह पर चलने को कहा। महाराज कई बार आध्यात्मिक गुरु मेहर बाबा से भी मिले चुके थे। मेहर बाबा ने भी संत गाडगे महाराज को अपने पसंदीदा संतों में से एक बताया। महाराज ने मेहर बाबा को मेहर बाबा को पंढरपुर में आमंत्रित किया और 6 नवंबर उन्नीस सौ चौवन को हजारों लोगों ने एक साथ मेहर बाबा और महाराज के दर्शन किए। उन्हें सम्मान देते हुए महाराष्ट्र सरकार ने 2001 में संत गाडगे बाबा सच्चे काम कर्मयोगी थे। महाराष्ट्र के कोने कोने में अनेक धर्मशालाएं, गौशालाएं, विद्यालय, चिकित्सा तथा छात्रावास का उन्होंने निर्माण कराया। यह सब उन्होंने भीख मांग मांग कर बनाया, किंतु अपने सारे जीवन में एक महापुरुष ने अपने लिए एक कुटिया तक नहीं बनाई।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।